हेलो बच्चों आप हैं बिंदु चौधरी के साथ राजस्था सरकार और वेदानता के CSR इनिशेटिव एक अक्षा में जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशिन ग्यान बच्चों अपने स्टोरी गुइंग ओन है आवलीन अपने स्टोरी के बारे में पढ़ा एक ऐसी 19 एर ओ तो कि बहुत ही अपने फैमिली के प्रती डाडिकेटिड है अगर हम आवलीन की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि जेम्स जोयक सर ने आवलीन की करेक्टर को बहुत ही अच्छा सा लिखा है और मैं आपको फर्स्ट पार्ट में इसका जेम्स जोयक सर के बारे में बता चुक और वहां पर भी हम एवलीन के बारे में पढ़ रहे थे अभी मैं आपको रिकॉल करवाती हूं एवलीन के लिए एवलीन 19 यह ओल्ड एक बच्ची है जिनकी मदर एकस्पायर हो गई है और मदर ने लास्ट दिन उनसे एक प्रॉमिस लिया था डेथ टाइम पे कि एवलीन यू केरफुल रहती हैं प्लस वो घर का साफ सफाई करना घर का खाना बनाना सारा काम करती हैं एवलीन के फादर मिस्टर हील के अगर हम बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं एवलीन के जो फादर हैं वो नॉन कॉपरेटिव हैं ना तो उन्होंने अपनी वाइफ को कॉपरेट क वो एक violent nature के हैं लेकिन कहीं न कहीं एक moment पे अवलीन को वो cooperative भी लगते हैं क्यों लगते हैं हम आपको बताते हैं बचों अवलीन हमेशा कहती थी कि मेरे फादर से हम सब को डार लगता है बचपन में भी जो वो खेलते थे तो उन्हें टैरर रहता था कि कब फादर आ जाएंगे और कब उन्हें डंटना शुरू कर देंगे लेकिन जब एवलीन फ्रेंक के संग भाग रही होती है तो उसके फादर की अच्छाईयां उनके दिमाग में आती हैं कि कहीं ने कहीं मेरे फादर ने मेरे को बच्चपन में प्यार किया था मेरे फादर ने मेरे लिए टॉइज एट्सेक्टरा लेके आये थे तो हम मिस्टर हील का एक रूप और देख रहे हैं जो slightly ही हमें दिखाई दे रहा है इसके अलावा हम एक कॉंशियस फादर के रूप में भी मिस्टर हील को देखते हैं बचो हम क्या देखते हैं कि मिस्टर हील जो है जब आवलीन और फ्रेंक के रिलेक्शन की बात उनके दिमाग तक पहुंचती है उनके कानों तक पहुंचती है लोगों के दवारा तो आवलीन को भी कहते हैं आवलीन सेलर्स पर बिलेव नहीं करना चाहिए और फ्रेंक को भी वो बोलते हैं कि आप मेरी बेटी से दूर रहेंगे तो आवलीन और मिस्टर हील फादर और डॉटर का जो करेक्टर है वो कहीं न कहीं कई मुवमेंट्स में मिस्टर हील जो हैं वो सॉफ्ट दिख रहे हैं काइंड दिख रहे हैं बाकी पूरे टाइम में शॉट स्टोरी में ये एक वोईलेट फादर के रूप में ही रिजंबल हो रहे हैं हम बात करते हैं Ernest की Ernest जो है वो Evelyn के भाई हैं और Ernest जो है वो Church Decoration Business में काम करते हैं Dublin के अलावा वो All Over Country में विजिट करते हैं और अपने Business से Related Work करते हैं Evelyn के एक और भाई होते हैं Harry Harry says it's okay Evelyn is not so much attached with Harry as attached with Ernest but she has soft corner for Harry क्यों क्योंकि Harry जो है वो उनको कई माईनों में अलग तरह के छोटे भाई के रूप में बदमाशियों में और प्यार में केर में बहुत ही अच्छे से दिखते हैं हम बात करते हैं Frank की जी हां हम बात कर रहे हैं Frank की जो की Evelyn और Frank की Love Mystery में एक करेक्टर है और Love Mystery में हम Frank को क्या देखते हैं He is a sailor He always comes Dublin and he wants to meet to Evelyn और धीरे धीरे Evelyn और Frank की दोस्ती हो जाती है प्यार हो जाता है बट जहां पर marriage की बात आती है Evelyn को कई सारी चीज़े ये Frank के लिए याद आती है It's okay His kind, His manly He tells many stories about sailors बट ultimately हम क्या देखते हैं Evelyn Frank के करेक्टर के लिए फिर भी satisfy नहीं है वो God से भी पूछती है कि मुझे guide करें और उनके दिमाग में भी ये चीज़ आती है कि कहीं Evelyn को फ्रेंक डुवो ना दे समुद्र के अंदर तो कई सारे circumstances आते हैं फ्रेंक के करेक्टर को only love purpose से देखा जाए तो It's okay but Evelyn जो है वो एक cultured lady है और बच्ची ही हम उन्हें कह रहे हैं क्योंकि lady तो हम इसलिए कह रहे हैं कि उनके उपर family के जिम्मेदारियां डाल दी गई थी लेकिन हम उनको girl इसलिए कह रहे हैं कि she is teenage growing है वो और growing जो बच्ची है उस पे पूरे परिवार की जिम्मेदारियां हैं उनके father बिल्कुल भी corporate नहीं कर रहे हैं और Harry और Ernest की देखबाल करना घर की साफ सफाई करना प्लस वो caretaker का काम भी कर रही है और shop में भी काम कर रही है hope आपको story याद आ गई होगी बच्चों आज हम इनके long answer questions करेंगे अपने part 3 में और हम क्या देखते हैं जेम्स जोएक सर का जो way of writing है आवलीन के character को इन्होंने बहुती अच्छे से लिखा है और ये आवलीन का character हमें दर्शाता है उस वक्त जेम्स जोएक सर जो girls की conditions होती है society में उसके उपर point out करते हैं बट girls की condition होने के बावजूत जेम्स जोएक सर का जो आवलीन के character को last में presentation दे रहे हैं क्या दे रहे हैं वो कि वो family को चुनती है Frank को नहीं चुनती है उनको father की भी बात याद आ रही है उनको अपने brother की भी बात याद आ रही है और अपनी dad mother की भी बात आ रही है कि you will take care of this family और bondage में रहना है unity में रहना है तो इस सब बातों की वज़े से आवलीन क्या कहती है it's okay मैं यंग हूँ लेकिन मेरे father मेरे brother कहीं न कहीं मेरे लिए कुछ अच्छा ही करेंगे तो hope आप इस story को देख रहे हैं James जोएक सर का उस time period में जो भी circumstances था गर्स का उसको point out करने का तरी questions and when we are taking our long questions first I will request all of you to open your notebooks and take your pen because first मेरे साथ readout करेंगे जी हां में बार बार कहती हूँ क्योंकि readout करना भी अपने आप में बहुत ही जरूरी है आप देखते हैं आप school की prayers को कहीं पे भी लिखके नहीं रखते हैं आप school morning hours में जो prayers होती है tables आपको बोलने को बोला जाता है पहाड़े हम बोलते हैं तो इन सब को भी आप क्या कर रहे हैं learning speaking process को follow करते हैं तो वही हम आपको यहां कहना चाहते हैं first you will readout with me after that you will write down in your copies and learn that and do more and more practice for that one it's okay first we are taking our first question बच्चों यहां पर हम क्या देखते हैं James Joyak sir जो है वोनकी consideration है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं what are the aspects of contemporary society that got the consideration of James Joyak in Aveline James Joyak sir का Aveline में जो यह अपनी short story है इसमें वहां की जो contemporary society का चित्रण किया गया है वो कैसे करना है उसको हमें answer के रूप में किस तरह से करना है बच्चों जैसा कि हमने अभी देखा कि हमें कुष्यन को attempt कर रहे हैं तो उस कुष्यन में क्या पूछा जा रहा है कि यह story है क्या तो हम इसी को continue करते हैं देखें James Joyak's story Aveline presents a very good picture before us हम सब के सामने बहुत ही अच्छी picture James Joyak sir ने उस time की society की देने की कोशिस की है it tells us about the society of his time पूरा उनका जो उस time का society picture होता है अप डाउंस होते हैं उनकी बात की है sir ने the eldest daughter of one's home is given all the responsibilities of her home जो घर की सबसे बड़ी बेटी होती है मैंने आपको story बताई बच्छो यहां पे हम Aveline story की बात करते हैं तो Aveline जो है वो सबसे elder daughter होती है family की and जो उनके father होते हैं वो उनने पूरी घर की responsibilities दे देते हैं it happens in the absence of the mother of the daughter और यह सब कब होता है बच्छो जब उनकी जो mother है daughter की इतमी सावलीन की जो mother है वे एक्सपायर हो जाती है and she took promise from Aveline to take care of her brothers and family the woman has to look after all the household work हम क्या देखते हैं जितने भी household works है उन सब को Aveline को ही करना पड़ता है she has to clean the house, has to go for shopping and all the works related to her home हम क्या देखते हैं कि इनको ना सिर्फ अपने घर का काम करना पड़ता है बलकि shopping का काम भी यही करेंगी Aveline ही करेंगी साथ में ही घर के जितने भी काम है घर की साफ सफाई करना, घर का cooking करना, घर के बाकी काम करने के संग shopping का काम भी as her mother, इनसे पहले इनकी mother यह सारे काम करती थी और अब इनको यह सारे काम करने का बोला गया the same happened with Aveline after her mother's death और यही हम क्या देखते हैं जैसे ही Aveline की mother की death हुई, सारी responsibilities ultimately किसके उपर आ गई Aveline के उपर आ गई, Aveline is not very old, her father never pays attention to her age हम क्या देखते हैं कि Aveline जो हैं वो इतनी बड़ी हो गई हैं और उनके जो father हैं वो बिलकुल भी उनकी age के उपर, उनके खुद के उपर as a girl उनके लिए क्या responsibilities हैं, उन पर बिलकुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं हम क्या देखते हैं, Aveline जो है वो 19 years old girl है और उनके जो father है वो उनके उपर बिलकुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं He said at one place that what she was doing was only for the sake of her dead mother हम क्या देखते हैं एक जगह पे आवलेन के father ने यह भी कह दिया था कि आप हमारे लिए कुछ नहीं कर रही हो आपकी जो mother के death हो गई थी mother को आपने promise किया था इसी लिए से आप ये सारा काम कर रही है आवलेन earned for her family और हम क्या देखते हैं कि आवलेन जो है ना सिर्फ घर के काम कर रही हैं बलकि वो अपने family के लिए कमाई का साधन भी बन गई हैं हम क्या देख रहे हैं हर father was careless and irresponsible towards them आवलेन, Harry, Ernest तीन बच्चे होते हैं तीनों हम कह सकते हैं कि इनके जो father होते हैं तीनों बच्चों के वो उनकी बिलकुल भी care नहीं करते हैं और सबसे बड़ी बात क्या है वो अपनी डाटर आवलीन को तो हमेशा डांटते डपटते ही रहते थे और सबसे बड़ी बात है कि मदर की डेथ के बाद में फादर ने भी घर पे ध्यान देना बंद कर दिया था जितनी भी उनके फैमिली बड़न थे उन सबसे वो फ्री हो गए थे वो बिलकुल भी care नहीं करते थे फैमिली की इसलिए हम क्या देखते हैं बचों की जेम्स जोयक सर के टाइम में जो गल्स है उनसे प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं किया जाता था उनको प्रॉपर लाव केर नहीं दिया जाता था बचों यहां पर कि जो एवलीन है या एवलीन की तरह और सारी जो गल्स है उनको क्या करना पड़ता था उनकी लाइफ जो बहुत ही हार्ड होती थी छोटी सी एज में ही उन्हें बहुत सारे जिम्मेदारियां दे दी गई थी lot of responsibilities are there not only to run the house but look after their younger brothers and sisters और हम क्या देखते हैं कि उनके लिए food का arrange करना उनके लिए कमाना ये सारे काम कौन कर रही हैं गज कर रही हैं इन्होंने सिर्फ एक आवलीन के करेक्टर को लेके हमें इस चीज को पॉइंट आउट करके समझाया है और हमें क्या समझ में आया कि जो एवलीन है वो ऐसे society से belong करती हैं जहां पर अगर mother की death हो जाती है और father drunken father है violent father है तो उनमें जो बच्ची है उनके उपर ही all over responsibilities आ जाती है it is a merciful situation for them और उन सब के लिए बहुती situation worst होती जाती है the girls also won't love and care लड़कियों को भी प्यार और केर की जरत होती है if that is not in their family they have to seek it outside the house और अगर उनको प्यार और केर घर पे नहीं मिलता है तो वो इसके लिए भटकती है और बाहर प्यार और केर ढूंडती है जैसे की हमारे इस story की character आवलीन ने ढूंडा था लेकिन in the last हम क्या देखते हैं आवलीन संभल गई है और उनको अपने responsibilities भी याद आ गई है और उनको एक time moment अपने caring father की भी बात याद आ गई और उनको लगा they will take care at my proper time next question अगर हम देखते हैं तो हम क्या देखते हैं कि एक dust word का use आ रहा है हमारी story में तो यहाँ पे वो dust किस चीज़ से related है इसी को हम question में attempt करते हैं आवलीन's home is full of dust what does it symbolizes यहाँ पे dust जो है वो किस चीज़ को symbolize करके बताई गई है हमें वह ही यहाँ पे describe करनी है dust only हम मिट्टी को नहीं कहेंगे हम जो बाहर से गर्द आ रही है हम उसे नहीं dust कहेंगे यहाँ पे dust का symbolization किया वा है we will take that in proper way the author tells us about the thought process of Evelyn when she was sitting by the window जो writer है author है वो आवलीन की जो story को लिख रहे होते है तो वो क्या कहते हैं एवलीन एक बार window के पास में बैठी थी she noticed in her review with the objects of her house that they were all full of dust और खाली बैठी बैठी window में बैठी थी खाली बैठी बैठी अपने पूरे घर को देखती है और पूरे घर को देखके वो क्या कहती है इतनी सारी मिटी मेरे घर में कहां से आ गई जबकि हम क्या देखते हैं कि आवलीन जो है वो बैली अपने घर के साफ सफाई करती है she wondered from where had this dust come और यह उनके लिए बड़ा ही अश्यर्य होता है she cleaned her home every day it was the dust that could be seen by the eyes of a person और यह जो dust है वह कहां से दिखती है लोगों की नजरों में दिखती है लोगों की नजरों में इस चीज़ का एहसास होता है इसलिए हम क्या कहते है James Joyke सरका James Joyke symbolizes this dust with the dust of ideas that was there on her father जी हां उनके father के लिए इसको यूज किया गया है जो ideas है उनके father से related वो यूज किये गए है he was very careless and irresponsible Evelyn सुचती है कि ये इतनी मिटी कैसे आ गई है मिटी यहां पर क्या symbolize कर रही है उनके father के ideas को symbolize कर रही है कि एक father इतना careless और irresponsible father कैसे हो सकता है there was dust on the love that was on the relationships of our family members एक और dust का यहां पर symbolize किया जा रहा है कि जो family members है उनमें कहीं ने कहीं relationships में लव का जो उतार चड़ाव हो रहा है वो क्यों हो रहा है those who wanted love and sincere care were not given in the proper sense और ऐसे लोग जिनको proper care और love की जुरत है उनको proper sense में love और care नहीं मिल रहा है यहां पर हम किसके love और care की बात कर रहे हैं बच्चों हम बात कर रहे हैं एवलीन के love और care की जी हाँ एवलीन जो है वो 90 years की हो गई है और वो खिड़की में बैठी बैठी सोचती है कि मेरे पापा बिलकुल भी मेरे पे ध्यान नहीं दे रहे हैं मेरे पापा इतना गेर जिम्मेदार कैसे हो सकते हैं एक परिवार में प्यार की जरुरत है वो क्यों नहीं दे रहे हैं वो क्यों नहीं यह एहसास कर रहे हैं कि मैं अब बड़ी हो रही हूँ और मुझे भी प्रॉपर कैर की जरुरत है तो मेरे फादर यह सब क्यों नहीं कर रहे हैं और यही सब कुछ हमें बताते हैं कि उस समाज में लड़कियों के अंदर जो चेंजिस आ रहे हैं, उन चेंजिस के लिए पूरी फैमिली को चेंज होना चाहिए, उन चेंजिस के लिए फादर को विशेज प्रॉपर केर देनी चाहिए, तो यहां पर यह जो डर्ट की बात कर रहे हैं, वही डर्ट की बात कर रहे हैं, हम क्या देखते हैं, कि जब घर पे प्रॉपर लाव एंड केर नहीं मिल रहा है, तो जो एवलीन है, उनका जुकाव कि सैड हो जाता है, आवलीन इस तरह की केर किसमें ढूंड लेती हैं, फ्रेंक नाम के एक सेलर में ढूंड लेती हैं, आवलीन फादर अपोजिट, लेकिन आवलीन के फादर को जैसे ही पता चलता है, कि उनकी बेटी जो हैं, वो फ्रेंक के साथ में कहीं न कहीं अटेस्ट हैं, तो उस समय as a father, जी हाँ, as a father उन्हें अपने responsibilities का ज्यान हो जाता है, और वो इस चीज़ का अपोज करते हैं, यहां पर हम क्या देखते हैं, यहां पर हम क्या देखते हैं, the writer says that the society has to seek the moral attitude, जी हां, society को कहीं न कहीं हमें change करने की जरुत है, moral attitude लाना बहुत ही जरूरी है, it needs to develop love for our young generations and especially for girls, और यह सब किसलिए जरूरी है, हमारी जो young youth generation है, जिनके दिमाग में कई सारे विचार चलते रहते हैं, उन विचारों को एक धारा प्रवाह देना, आपको बच्चों मैं हलका से एक हिंट देती हूं, कि आपने देखा कि पानी बरसता है, तो बांध के gate बंद कर दिये जाते हैं, और उस पानी का प्रॉपर यूज लिया जाता है, बिजली बनाने में, दूसरे कामों में, और यही अगर उनके gate खोल दिये जाते हैं, तो वो बाड के रूप में सामने आ जाती है, तो यहाँ पे हम यही कहने चाह रहे हैं, जो यूथ है, उनमें जितने भी दिमाग में आइडियाज आते हैं, अगर आप उनको positive way में लेंगे, तो वो positive result देंगे, अगर आप उनको negative way में लेंगे, तो वो negative results आपको देंगे, एक और चीज हम क्या देखते हैं, it symbolizes the dust on the sweet relations, यहाँ पर एक और सबसे बड़ी बात है, हम dust की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर यह जो dust है, यह जो relations है, उन relations के उपर भी इसको symbolize करके बताया गया है, तो बच्चों मैं फिर कहूंगी, आपके जितने भी thoughts हैं, आपके जितने भी बाते हैं, आप हमेशा अपने family members से share जरूर करें, जरूरी नहीं होता कि अगर mother नहीं है, तो बुआ नहीं हैं, घर पे दादी सा नहीं है, yes, you have your sisters, your auntie, your grandma, और sister-in-law, whatever may be, but you will share your thoughts to anyone in the family, क्योंकि यह youth को positive attitude लाने के लिए जरूरी है, और मैं boys के लिए भी कहूंगी, कि boys को भी हर हालत में positive ideas लेके चलना चाहिए, अपनी जो energy है, उसको positive way में लगाएं, आप sports खेलें, आप music में अपने आपको divert करें, आप देखी, आप ही अपना अच्छा कर सकते हैं, और आप ही अपना बुरा भी कर सकते हैं, यहाँ पे हम इस चीज़ को इसलिए ले रहे हैं, क्योंकि हमारा जो next question है, वह इसी से related भी है, what do you think about the last moment decision of Evelyn, Evelyn ने एक decision लिया था last moment पे, तो आप उसके बारे में क्या सोचते हैं, यही question यहाँ पे लिया गया है, और जो हमने दो मिनिट पहले बात की बच्चों, उसको भी यहाँ पे point out करके बताया जा रहा है, Evelyn कहीं न कहीं अपनी mother की बात कर रही है, अपने brother की बात कर रही है, और अपने decision को change भी कर रही है, what are the changes in her decision, see with me in this answer, Evelyn was not in condition to take a decision, होता क्या है, Evelyn जो है वो Frank के संग घर छोड़ के जा रही है, लेकिन in the last उनके जो mind है, वो अपने आप में struggle कर रहा है, whether I will go with Frank or not, तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, Evelyn जो है वो इस condition में ही नहीं है, कि वो किसी तरह का कोई भी result ले सके, decision ले सके, she was fed up with the problems and the responsibilities imposed on her, हम क्या देखते हैं, कि वो एक बहुत दुखी आत्मा की तरह हो जाती है, क्यों हो जाती है, कि उनको यू लगता है कि मैं तो अभी 90 years की हूँ, और मुझ पे घर के इतनी बड़ी जिम्मेदारियां दे दी गई है, तो कहीं न कहीं उनको क्या लगता है कि मेरे पे ये सब जो problems आ रही हैं, ये इसी वज़े से आ रहे हैं कि मेरे पे overburden कर दिया गया है, she was not ready to accept all that, she also thought of a happy and comfortable life with her lover, वो ऐसी जिंदगी नहीं चाहती थी, जहां पे उनके उपर जिम्मेदारियां, responsibilities डाल दी चाहें, इसी लिए वो क्या चाहती थी, I want a happy life with my lover, मैं लवर के संग रहूंगी, मेरे friend जो है, उनका Frank उनके संग रहूंगी, तो मैं खुशी-खुशाल जिंदगी जीऊंगी, she could guess all the happiness there, और वो एक कल्पना करती है, only उनका imagination है, कि after marriage उनको सारी खुशियां मिल जाएगी, then she also thought of her promise made by her to her mother at her death bed, उसके बाद में हम क्या देखते हैं बच्चों, एक तरफ वो देख रही हैं, कि अगर वो फ्रेंक के संग जाती हैं, तो वो एक खुशाल जिंदगी ले लेंगी, लेकिन तभी उनको क्या realize होता है, कि मेरी मदर की जब death हो रही थी, तो मैंने मेरी मदर को एक promise किया था, क्या promise किया था, मदर ने उनको एक ही कह था, आवलीन, प्लीज आप अपनी और अपने भाईयों की देख बाल करेंगे, और इस परिवार की unity को बनाई रखेंगे, तो जो यहाँ पर आवलीन करेक्टर है, उन्हें अपनी मदर की बाते याद आती हैं, उन्हें याद आती हैं, वो सारे promises जो उन्होंने अपनी मदर को death time में दिये थे, और यहाँ पर हम अगर अपना खुद का opinion देना चाहें, आवलीन की बात हो गई, सब कुछ हो गई, अगर हम अपना खुद का opinion देना चाहें, तो हम क्या देखेंगे बच्च, इन माई ओपिनियन देशिजन विच वॉस टेकन बाई आवलीन एठार लास्ट मोमेंट में आवलीन के द्वारा जो डिसिजन लिया गया था, वो डिसिजन एकदम सही है, उसमें हम कहीं न कहीं कोई भी मिस्टेक नहीं निकाल सकते हैं, उन्होंने अपनी प्रेस्टीज को बनाए रखा था, और अपनी मदर से जो प्रॉमिस किया था, उसको भी बनाए रखा था, और इसलिए हम कहें सकते हैं कि यहां पे जो एवलीन ने डिसिजन लिया था, कि मैं जो हूँ, फ्रेंक के साथ नहीं जाओंगी, तो यह डिसिजन उनका सही था, तो मैं आपको वही चीज बता रही हैं कुश्चे से पहले हमने जो किया था, कि if you have positive ideas in your mind, you will take a right decision, if you want to take a love and care of your family, first you will devote your love and care to family members, तो यहां पे हम देखते हैं कि हम बाहर कहीं प्यार खुझते हैं, उससे पहले आपका जो घर है, परिवार है, वहीं पे आपको प्यार मिलेगा और प्यार कहीं नहीं मिलेगा, और इसी को आवलीन ने प्रूव भी करके दे दिया है, कि my first responsibilities are for my family members, यहां पे एक और कुशिन है, लॉंग कुशिन की रूप में हम देखते हैं से, हम देखते हैं, आवलीन और फ्रेंक के बीच में जो लाव क्रियेशन किया था, जेम्स जोयक सर ने, तो वहां पे यह जो क्रियेशन है, यह कुशिन की रूप में लिया गया है, हाँ वस फर्स्ट मिटिंग और फ्रेंक और आवलीन की पहली मिटिंग किस तरीके से थी, उन्होंने अपनी फ्यूचर लाइफ के लिए क्या-क्या डिसिजन लिये थे, तो इस आवलीन और फ्रेंक के रिलेशन्शिप को हम यहां पे इस कुश्चिन में टेकल कर रहे हैं, शी दिस आंस्वर विद मी, आवलीन में प्रेंक फ्रेंक फर्स टाइए बन यहीं वाज लिविग अन दे में रोड, आवलीन सबसे पहले फ्रेंक को कहां देखती हैं, जब वो में रोड से जा रही होती हैं, आवलीन यूज तो विजट त प्लेस, यहां पे हम क्या देखते हैं, he was living on the main road main road पे ही वो रहते हैं और हम क्या देखते हैं Aveline जो है वो उसी रस्ते से ज़्यादा तर जाती रहती थी Frank's face was of bronze color Frank का वर्णन किया गया है कि जो Frank का face है वो bronze color का था और he was standing at the gate wearing a camp वो gate के बाहर खड़े थे कैप पहने वे थे तो यहाँ पर Frank का description हो रहा है यह सारा हम क्या देखते हैं जब Aveline और Frank का first meeting की हम बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं they met outside the store एक store के बाहर उन दौनों की मुलाकात हुई थी she felt happy when she met him और कही ने कहीं जो changes आ रहे थे Aveline में और Aveline क्या कहती हैं कि मुझे अच्छा लगा कि मैं जो हूँ Aveline जो है वो Frank से मिली है Frank was fond of music and sang a little यहाँ पर यह भी पता चलता है जो Frank है वो music के बहुत शौकिन हैं और वो गाना भी थोड़ा बहुत गा लेते थे Aveline और Frank's scholarship was well known to the people there परन तो कहते हैं कि लोगों को पता चल जाता है तो यहीं पर हम क्या देखते हैं Aveline और Frank के बारे में आस पास के जो लोग थे उन्हें पता चल गया था They thought of living together Aveline और Frank तो यह चाह रहे थे कि हम एक साथ रहें She was going to be his wife और यहां पर एक कलपना शेलता को उन्हें दोनों ने अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया They want to be a happy life और यहां पर Aveline को for a moment क्या लगता है As a wife of Frank I will live a happy life They were to expand their life in Buno's asses और दोनों ने यह भी decide कर लिया था कि after marriage जो है वो दोनों Buno's asses में रहेंगे She thought of a happy home and life और यहां पर एक लड़की के रूप में Aveline जो है वो Imagination कर रही है एक promise कर रही है Frank के साथ में क्या कर रहे है कि after marriage उनका एक happy home होगा और एक happy life भी होगी तो यहां पर हमने क्या देखा हमने long question answers को complete किया है और हमने Aveline और Frank के करेक्टर का इसमें discussion किया है हो बच्चों आपको यह सारे जितने भी questions हैं यह practice में आएंगे you all do these questions in your copies और हम next video में मिलते हैं next story के साथ तब तक बने रही है बिंदू के साथ नमस्कार